एक होती है क्विक revision बैच और एक होती है हमारी रेगुलर बैच। तो सितंबर एग्जाम के लिए हम लोग क्विक बैच ले रहे हैं, मतलब revision भी नहीं बोलेंगे, क्विक बैच। उसमें आपको कुछ चीज़ें मैं फटाफट बोलता हूँ, टारगेट सेट करके देता हूँ ताकि दूसरे दिन अपना वो चैप्टर भी खत्म हो जाए। इसमें मेरा तरीका ये होगा क्विक बैच में मैं आपको टारगेट्स दूंगा। अभी आज से आपका मेन जर्नी शुरू हो रहा है, क्योंकि सेकंड चैप्टर जो था वो थोड़ा सा बड़ा था पर बेसिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। अभी जो चैप्टर्स होंगे हमारे तीन दिन है अपने पास हर चैप्टर को, तो आपको चार से पाँच घंटा उसके ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी। पहले ही बोल देता हूँ, इलस्ट्रेशन सॉल्व करने पड़ेंगे और मेरे साथ क्विक revision करना पड़ेगा। तो दोनों चीज़ें को साइमल्टेनियसली करना है आपको। आशा करता हूँ आप आज से सीरियस हो जाओगे, बात भी करोगे, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाओगे। थोड़े बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी हम लोग देख लेंगे। वो बहुत कम टाइम बचा है और अभी रिजल्ट भी आ जाएगा जून वालों का। अभी जून वालों का रिजल्ट आते ही वो लोग भी आपके साथ बेटा ज्वाइन हो जाएंगे और उनके पास भी बहुत कम टाइम बचेगा सितंबर एग्जाम देना। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग बीआरएस का फटाफट फटाफट वीडियोस जो है मैंने ग्रुप पे डाल के रखूँगा, आप लोग देख लीजिए और मैं आपके कुछ बेसिक्स क्लियर कर देता हूँ, फिर इलस्ट्रेशंस। तो it's like not revision batch, not regular batch, ये बीच वाली बैच है, ये ध्यान में रखिए। तो Bank Reconciliation Statement मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, सत्यम वित्यम ये सब नहीं बताते बैठूंगा। तो अपने को बैंक क्या-क्या सर्विसेज ऑफर करती है ये पता होना चाहिए। बैंक गारंटी देता है। बैंक गारंटी मतलब क्या होती है कि कोई भी पार्टी होता है तो मैं आपके ऊपर भरोसा डायरेक्टली नहीं कर सकता हूँ, तो आपके बैंक ने मुझे गारंटी दिया तो मैं आपको कुछ माल बेच सकता हूँ, इसको बोलते हैं bank guarantee, BG. Letter of credit मतलब कुछ उधारी चाहिए तो वो लेटर ऑफ क्रेडिट दिया जाता है कि भाई आप माल बेचो बिंदास्त होके सामने वाले को, जैसे गारंटी नहीं, आप उधारी जो है, गारंटी में क्या होगा कि ट्रांजैक्शन एक पार्टी के साथ होगा। लेटर ऑफ क्रेडिट ये नॉर्मली इंपोर्ट एक्सपोर्ट में यूज होता है। तो लेटर ऑफ क्रेडिट में क्या होता है, इंपोर्टर जो होता है ना, इंपोर्टर उसको कुछ फाइनेंस दीजिए, मतलब वो माल बना रहा है, सॉरी एक्सपोर्टर जो माल बना रहा है तो इंपोर्टर के बिहाफ पे यदि बैंक बोलता है कि हम लोग पेमेंट कर देंगे तो वो बैंक गारंटी बोला जाएगा। और वही सामने वाले को बोला जाएगा कि नहीं आप प्रोडक्शन चालू कीजिए, वी आर there, तो ये जो होता है वो लेटर ऑफ क्रेडिट होता है। ट्रैवलर्स चेक ये बहुत पुराने जमाने में होता था। ओडी फैसिलिटी मतलब क्या कि फॉर एग्जांपल मुझे बैंक से लोन चाहिए, अभी लोन चाहिए तो पर मैं कुछ तो गिरवी रखता हूँ, कुछ हाइपोथिकेशन ये चीज़ें बोली जाती है उसको, मॉर्गेज वगैरह। ये मैं इंटर में आपको बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा, अभी इतना नहीं, सिर्फ गिरवी रखना ये याद रखिए। ओडी फैसिलिटी जो होती है वो ओडी फैसिलिटी मतलब बैंक के लोन के अगेंस्ट। बैंक क्या करता है, बैंक आपको एक ओवरड्राफ्ट मतलब इतना पैसा आप ओडी निकाल सकते हो, ये लिमिट सैंक्शन करता है। तो बिजनेसमैन जितना लिमिट खींचेगा, मतलब जितना लिमिट वो यूज करेगा, वही ओडी और सीसी में थोड़ा वन लाइन डिफरेंस होता है। तो इतना ध्यान में रखिए, ओडी और सीसी में वही डिफरेंस है जितना आपका आ, कि जितना पैसा आप लोग विड्रॉ करोगे उसके ऊपर ही लोन मिलेगा। अभी फॉर एग्जांपल उतना ही आपको लोन के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज होगा। इंटरनेशनल बैंकिंग सर्विसेज आप लोगों को पता ही है कि बाहर के कंट्रीज में जाने के लिए बेटा जो फिर आपके वो पेमेंट्स करने होंगे। फॉर एग्जांपल मुझे गूगल वालों को पेमेंट करना है तो भले वो रुपीज़ में पर पेमेंट उनका डॉलर में उनके पास पहुंचेगा। तो ये जो सर्विसेज है गूगल वालों को मिलता है, इंडिया में नहीं जाएगा, वो उधर जाएगा, मेन उनके हेड ऑफिस उधर है यूएस में, तो उस हिसाब से। Security transactions on behalf of customer मतलब शेयर्स का लेन देन भी बैंक आपके लिए करती है, डिविडेंड वगैरह आपके अकाउंट में कलेक्ट हो जाता है। रेमिटेंसेस, कुछ पैसा भेजना है तो वो भेजा जाएगा, लोन्स दिए जाते हैं एंड बिल डिस्काउंट किया जाता है, ये तो आप सबको पता ही है। सो, सत्यम के बारे में अभी ये बात नहीं करेंगे, ये चीज़ें रहने दीजिए। हम लोग क्या करते हैं फिर रिकंसिलिएशन, ये हमें चाहिए ही चाहिए। अभी रिकंसिलिएशन के पीछे लॉजिक क्या है, वेरी सिंपल, मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि मैंने आपको अभी आईसीआई ने, इंस्टीट्यूट ने मुझे एक चेक दिया, इंस्टीट्यूट ने मुझे एक चेक दिया संकेत सर को। अभी इंस्टीट्यूट का बैंक है कोटक बैंक, आईसीआई पुणे ब्रांच है समझो, उन्होंने मुझे एक चेक दिया आईसीआई पुणे ब्रांच ने, कोटक बैंक का एक चेक मिला मुझे। ये चेक जाके मैंने <clears throat> मेरे अकाउंट में, सपोज मेरा आईसीआईसीआई का अकाउंट है, अभी ये चेक डिपॉजिट होने को थोड़ा सा मिलने के बाद ये लोग तो तुरंत पेमेंट की एंट्री पास कर देंगे क्योंकि इन्होंने तो पेमेंट किया हुआ है। अभी इतना तो आपको समझ में आना चाहिए, इंस्टीट्यूट मुझे चेक पे कर रहे तो पेमेंट उनके लिए होगा और मैं रिसीट करूंगा, ये एंट्री का रिसीट का एंट्री पास करूंगा। पर ये चेक मैंने डिपॉजिट किया 30 मार्च को। अभी कोई भी बैंक को क्लियर, मतलब अभी क्या होता है, कोटक बैंक ने बोला तो आईसीआईसीआई बैंक के अकाउंट में पैसा आता है, तो बेटा ये बैंक टू बैंक को थोड़ा सा टाइम लगता है, जिसको क्लियरिंग बोला जाता है, चेक क्लियर होने को थोड़ा टाइम लगता है। अब ये चेक क्लियर होने को 3 दिन लग जाएंगे, तो ये ऑलमोस्ट दो फरवरी, दो अप्रैल के आसपास ट्रांजैक्शन होगा। तो 31 मार्च का जब आप लोग बैंक बैलेंस देखोगे तो सपोज मेरा बैंक बैलेंस 10 लाख रुपया है, तो 10 लाख रुपीज मेरा बैंक बैलेंस दिखेगा।
और, अ, मेरा पेमेंट जो दिखेगा, मेरा बैंक अकाउंट में 10 लाख है, पर मेरे, मेरे खुद के बुक्स में 11 लाख रुपया दिख रहा है। क्यों 11 लाख रुपया दिख रहा है? क्योंकि मैंने 1 लाख रुपया मिला, इसकी एंट्री कर दी, तो 11 लाख मेरे अकाउंट में दिख रहा है, 10 लाख बैंक के अकाउंट में दिख रहा है। तो बेटा यहाँ पे मुझे मेरा जो ऑडिटर है वो आके पूछ सकता है कि भाई डिफरेंस क्यों है। तो मुझे ये बताना पड़ेगा, देखो ये मैंने कुछ फ्रॉड नहीं किया है, ये मैंने ऑडिटर को ये मुझे प्रूव करना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट देना पड़ेगा कि क्यों मेरे बुक्स में 11 लाख दिख रहा है पर पासबुक में, पासबुक में मतलब बैंक के बुक में सिर्फ 10 लाख क्यों दिख रहा है। तो मैं उनको बोलूंगा भाई मैंने 1 लाख का चेक मैंने डिपॉजिट किया, मेरे अकाउंटेंट ने 1 लाख की एंट्री पास कर दी है, पर सामने वाले ने 1 लाख रुपया अभी तक क्या नहीं किया है, मतलब बैंक ने अभी तक वो रिकॉर्ड नहीं किया है, और बैंक ने रिकॉर्ड नहीं किया तो बैंक के अकाउंट में 10 ही लाख दिख रहा है और मेरे अकाउंट में 11 लाख दिख रहा है। मेरे अकाउंट में इंडियन बैंक का बैलेंस या आई सॉरी आईसीआईसीआई बैंक का बैलेंस मेरे अकाउंट में 11 लाख दिखेगा, बट ऑब्वियस, और आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट में संकेत सर अकाउंट को सिर्फ 10 लाख दिखेगा। देखो मेरे बुक्स में उनका बैलेंस होगा और उनके बुक्स में मेरा बैलेंस होगा। जैसे कि आपने लेजर टॉपिक में देखा हुआ है या कोई भी जर्नल एंट्रीज में, हम लोग हमारे बुक्स में हमारा अकाउंट कभी ओपन नहीं होता है। मेरे बुक्स में एसएस के बुक्स में कभी भी आईसीआईसीआई अकाउंट ओपन होगा। क्या याद रखना है, एसएस के बुक्स में आईसीआईसीआई अकाउंट ओपन होगा और आईसीआईसीआई अकाउंट में मेरा अकाउंट ओपन होगा। बेटा इसको बोलते हैं एक दूसरे के बुक्स में अकाउंट बैलेंस चेक करना। और जब हम लोग क्रॉस चेक करेंगे, चेक, अ, बैलेंस वेरीफाई करेंगे, तो भाई मेरे बुक में 11 लाख, उनके बुक में 10 लाख, तो इसका रीजन मैं देना पड़ेगा ऑडिटर को, जो भी चेक कर रहा है उसको, या अपने जानकारी के लिए, जरूरी नहीं कि किसी और के जानकारी के लिए, अपने जानकारी के लिए भी पता होना चाहिए कि भाई 1 लाख का चेक डाला हुआ है, क्लियर होने को टाइम लगेगा, उन, उनके बुक्स में नेक्स्ट ईयर में आएगा, मेरे बुक्स में करंट ईयर में आएगा, इसके वजह से ये डिफरेंस है। अब ये डिफरेंस ये कोई चोरी नहीं है, 11 लाख दिखाना मतलब 11 लाख दिखाएगा, आपने थोड़ी चोरी किया है। कभी-कभी क्या होगा, अभी इसके भी दो ऑप्शंस हैं कि आप, अभी ये क्या हुआ, मेरे बुक में एंट्री हुआ, संकेत सर के बुक में एंट्री हुआ। अभी आपको सबसे पहले अभी इसमें बीआरएस में होल्ड लाना है, बीआरएस में होल्ड लाना है तो बंदे को करना क्या पड़ेगा, पहले आपको ये सोचना पड़ेगा, नंबर 1 की स्टेप ये है कि एंट्री किसके बुक में हुआ, एंट्री किसके बुक में हुआ, ये हम लोग देखेंगे। और कॉमन सेंस है, कोई भी आपने आज तक पासबुक देखा भी नहीं होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, देखा होगा तो बहुत बढ़िया, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। पासबुक उनका बुक होता है, अपना बुक नहीं होता है। अपने बुक में उनका अकाउंट है, उनके बुक में अपना अकाउंट है। आज ही मेरा एक, मेरे CA फाइनल के स्टूडेंट के साथ बात हो रहा था सुबह, और उसने मुझे बताया कि सर आजकल नए नए आर्टिकल्स आते हैं हमारे ऑफिस में, और सर मैं भी वैसी थी, वैसी थी, ये मुझे पता चलता है। वो जब आते हैं, वो मुझे आर्टिकल्स के लिए डिमांड कर रहे थे कि प्रैक्टिस में है तो जुलाई अगस्त सितंबर का सीज़न चल रहा है, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि सर अच्छे आर्टिकल्स दो ना। अभी बोला मैं, मेरा स्टूडेंट थोड़ी पुना बेस्ड स्टूडेंट नहीं है, मेरा स्टूडेंट ये ऑल ओवर इंडिया का फैल चुका है, तो मैं पुना के स्टूडेंट्स होते तो मैंने डेफिनेटली रिकमेंड किया होता, पर अभी क्या हुआ है कि मैं थोड़ा सा अलग लेवल पे सिखा रहा हूँ, ऑनलाइन सिखा रहा हूँ। तो और मैं ऑनलाइन इसलिए सिखा रहा हूँ कि मुझे भी अभी बहुत सारे कमिटमेंट्स है, नॉट ओनली सिर्फ क्लासेस है, बाकी भी थोड़े बहुत मेरे पीछे कमिटमेंट्स होती है। और मेरा भी ऐसा नहीं है कि मेरी वाइफ प्रैक्टिस करते तो थोड़ा बहुत मुझे उसको भी हेल्प करना पड़ता है, एटलीस्ट क्लाइंट इंटरेक्शन मेरे पास रहता है, क्योंकि समझाने का काम मैं बहुत अच्छे से कर सकता हूँ, इसलिए थोड़ा बहुत उसको हेल्प हो जाता है कि वो क्लाइंट के साथ अच्छे से बात नहीं कर सकती तो काम बहुत अच्छा कर लेती है, पर कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए। और यही तो बात मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ, कम्युनिकेशन स्किल अच्छा रखो ताकि आप लोग अच्छा कमा भी लोगे। बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ में, भले आपको कम जानकारी होगी पर आप सामने वाले को कैसे एक्सप्रेस करते हो ना, ये चीज़ें ये बहुत ज़रूरी है लाइफ में, ये ध्यान में रखो। इसलिए बोलते आना चाहिए। इसलिए मैंने आज सोनम को भी क्या पूछा, सोनम ये इंटरेस्ट ले रहे हैं क्या तेरे बोलने पे? तो एक दो लोगों ने बोला हाँ हाँ सर इंटरेस्ट ले रहे। सामने वाले को मैं जो बोल रहा हूँ तब आपका ध्यान इधर उधर न भटकना बहुत ज़रूरी होता है। पुनीता, जब मैं बात करता हूँ तब तेरा ध्यान इधर उधर होता है क्या बेटा कभी?
नहीं सर।
क्यों नहीं होता है?
इंटरेस्टिंग है इसलिए सर।
हाँ, कि सर उसमें इंटरेस्ट पैदा करते हैं सर, उसको मतलब सर सामने वाला सुनता भी है, मतलब तुम नहीं। सपोज मैं जनरल भी बात करूंगा तो एटलीस्ट सोसाइटी में भी रहूंगा या किधर भी मेरे बाकी बिजनेस में भी जाऊंगा तो सामने वाले को समझ में आता है कि भाई इसको इज्जत देनी चाहिए, और वो इज्जत देना ये आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत मायने रखता है। अभी वो बात अलग है, इसलिए मैं आपको बोलने के लिए मजबूर करता हूँ। स्टोरी पे वापस आता हूँ। तो वो मुझे बोल रहे थे सर अच्छे आर्टिकल्स दो, उनके पास तीन चार आर्टिकल्स हैं, तो प्रॉब्लम ये है कि बेसिक एंट्रीज भी समझ में नहीं आती। उन्होंने उनको कैपिटल अकाउंट दिया तो वो बोल रहे थे सर कैपिटल अकाउंट में एटलीस्ट पैसा कब लिया और पैसा कब ड्राइंग्स कब हो रहा है वो मैंने बताया तो वो भी नहीं समझ में आ रहा है। टैली में एक्सपेंसेस की लिस्ट है, सौ एक्सपेंसेस की, सौ एक्सपेंसेस की लिस्ट सिर्फ एक्सेल में वो एक्सपेंसेस डालने हैं बैलेंस शीट और पी एंड एल बनाते टाइम, क्योंकि टैली का फॉर्मेट थोड़ा अलग होता है तो ये लोगों को एक्सेल के फॉर्मेट में वो ट्रांसफर करना पड़ता है। तो सर उधर सौ खर्चे हैं और डालते टाइम उन्होंने सत्तर ही खर्चे डाले और बोल रहे टोटल मैच नहीं हो रही है। अरे भाई तुम लोग चेक तो करो, तो वही चीज बोल रहे थे कि सर हमने, हम भी ऐसे फेज में से गए, पर पहले साल से हमें कभी हमारे बेसिक्स में प्रॉब्लम नहीं आए। इनको तो एंट्रीज भी करने को नहीं आती, भले ये Foundation पास स्टूडेंट है, इंटर भी पास हो चुके, पर इनको बेसिक्स एंट्रीज भी, खर्चा इनकम डालना भी नहीं समझ में आता, कैसे पास हुए भगवान को ही पता। अभी ये बात वो चल रही थी कि सर एटलीस्ट मतलब रिकंसिलिएशन की बात चली कि बैंक रिको तो हमारे लिए, इनके लिए तो एक नेक्स्ट लेवल की पहचान है, मतलब वो कर ही नहीं पाएंगे बैंक रिको स्टेटमेंट तो। और तब ये बातें होते टाइम जनरल फिर बातें निकली, सर आप हमें कैसे रुलाते थे कि, अ, एंट्रीज नहीं आती है, आप हमें बोलने के लिए मजबूर करते हैं। और वहाँ पे, यहाँ पे तो जल्दी हो जाता है, वहाँ पे तो क्या होता था, एक एक स्टूडेंट आगे आएगा, स्टेज पे बैठेगा, स्टेज पे आने के बाद वो एंट्री बोलेगा या बेंच पे साइड में खड़ा रह के बताएगा, तो ये चीज़ों को टाइम लगता था, फिर वो शर्माता था। अभी क्या हुआ है, आप लोगों को मैं इतना, अ, टाइम ही नहीं देता हूँ, नहीं आया चलो नेक्स्ट स्टूडेंट, नहीं आया चलो नेक्स्ट स्टूडेंट। हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा फास्ट में जाते हैं, पर आप लोग ये महसूस कीजिए, और आपको घर पे कितना टाइम से होता है, वही हमारी बातें होती रहती थी कि आजकल आपने इतनी, हमारे टाइम पे तो ये फैसिलिटीज भी नहीं थी, तो वही बात हुई कि सर अभी क्या ऑल ओवर इंडिया का बच्चा आपको सुनता रहेगा, कितना मजा आता रहेगा उसको कि सर बेसिक्स जीरो से हीरो बना रहे। पर अभी उसकी कदर होनी चाहिए आपको, अभी उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीज़ें के होते हैं। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज कीजिए, ये चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कॉमन सेंस आपको आना बहुत जरूरी है। और ये कॉमन सेंस कब बढ़ेगा, तो आपका थिंकिंग आप ही को बढ़ाना है। क्लास खत्म होने के बाद आपको सोचना पड़ेगा कि ये दस ट्रांजैक्शंस है, तो ये दस ट्रांजैक्शंस पहले कहाँ पे एंटर हुए। फॉर एग्जाम्पल चेक डिपॉजिट किया, मैंने चेक एक लाख का लाया, चेक डिपॉजिट किया, तो पहले मेरी एंट्री मेरे बुक में पहले एंट्री होगी या बैंक के बुक में एंट्री होगी? यस आदित्री, पहले एंट्री कहाँ पे होगी बेटा?
सर पहले हम अपनी बुक में करेंगे।
बस यही चीज़ है मुझे आपको पूछनी है। हम लोग कुछ रीजंस ढूंढेंगे कि पहले एंट्री कहाँ से कहाँ होगी। अभी आइदर ग्यारह लाख से दस लाख पे जाना है, मतलब क्या ग्यारह लाख किसके बुक में एंट्री दिख रहा था बेटा? ग्यारह लाख किसके बुक में एंट्री दिख रहा?
सर हमारी बुक में। हमारी बुक में।
हमारा बुक बोले तो
कैश बुक में।
कैश बुक में। आइदर तो कैश बुक से पासबुक जा सकती है, तो ग्यारह लाख से दस लाख मतलब माइनस होगा क्या प्लस होगा बेटा?
सर माइनस करेंगे एक लाख।
एक लाख माइनस करेंगे,
अगर कैश बुक से पासबुक में जाना है तो।
और पासबुक तो कैश बुक जाना है तो ऐड करेंगे। अभी ये क्यों, ये क्यों हम लोग इसका रीजन ढूंढने की कोशिश करेंगे।
पासबुक में ऐड कर देंगे।
और कभी-कभी क्या होगा, एंट्री तो समझ में आया, कभी-कभी सपोज हमारे साइड से ये एक स्टेटमेंट अभी आ सकता है।
एक स्टेटमेंट में लिखा होगा। और तीसरा ये भी हो सकता है कि स्टेटमेंट नहीं है पर आपको पहले बैंक ने किया, अभी क्या होगा, अभी आपकी गलती मतलब आपके साइड से डिले हो गया, आपके साइड से डिले हुआ मतलब ऐसे कुछ ट्रांजैक्शंस होंगे जो सिर्फ पासबुक में रिकॉर्ड हुए, पासबुक मतलब बैंक का बुक, पर हमारे बुक में नहीं रिकॉर्ड हुए, तो हम लोग वो हमारे बुक में रिकॉर्ड करेंगे, इसलिए उसको एडजस्ट किया। किसको एडजस्ट किया? हमारे कैश बुक को, इसलिए इसका नाम क्या होता है, adjusted cash book and plus BRS. तो adjusted cash book plus BRS ये भी एक स्टेटमेंट बन सकता है। बीआरएस में बैंक के साइड से जो डिले हुए और जो हमारे साइड से डिले हुए हम लोग टी फॉर्मेट में, जैसे कैश बुक में बनाते वैसा स्टेटमेंट फॉर्मेट में नहीं होगा, एडलेस फॉर्मेट में, डेबिट क्रेडिट फॉर्म में होगा। तो जो बच्चों को ये समझ में आ रहा है ना बेटा, खत्म बेटा, आपको ये जिंदगी में टेंशन नहीं रहेगा इसका। फिर एक एंट्री समझ में आनी चाहिए, सीबी टू पीबी समझ में आना चाहिए, पीबी टू सीबी समझ में आना चाहिए, एडजस्टेड कैश बुक और बीआरएस ये समझ में आना चाहिए। और जो स्टूडेंट ये समझ में आ गया तो उसके लिए बीआरएस बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट, कहाँ पे एंट्री हुई, मतलब हमारे बुक में हुआ या पासबुक में हुआ, ये उसको समझ में आना चाहिए। बस ये जिसको समझ में आ गया उसको बीआरएस कुछ भी नहीं है। और मेरा बैंक बैलेंस बढ़ रहा है या कम हो रहा है, अभी मेरा 10 लाख का 11 लाख हो रहा है, मतलब मुझे किसी इंस्टीट्यूट ने चेक दिया, इंस्टीट्यूट ने चेक दिया तो मेरा बैंक बैलेंस बढ़ेगा। मैं मेरे लोगों को चेक दूंगा कि भाई तुम्हारी सैलरी लेके जाओ। सर आजकल गूगल पे का जमाना है तो बीआरएस की जरूरत ही नहीं होती। ऐसा आपने गूगल के स्कैन किया, ये पहले के ज़माने में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था, आज भी है, आज भी बीआरएस होता है, पर प्रमाण कम हो चुका है बीआरएस का, जो एंट्रीज का ये था, क्योंकि आजकल क्या बोलते लोग, एनईएफटी कर दो, मेरे अकाउंट में डायरेक्ट जमा कर दो, डायरेक्ट अकाउंट में जमा कर दो मतलब मेरे पास भी एंट्री हो जाता है, वो लोग स्क्रीनशॉट शेयर कर देते। पहले ऐसा नहीं होता था, स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप ये नहीं था, तो स्क्रीनशॉट शेयर कर दो फिर मेरा अकाउंटेंट इधर एंट्री कर लेगा। तो आजकल क्या होता है ये चीज़ें बेटा मतलब बैंक में तो तुरंत जमा ही हो जाती है या बैंक से पेमेंट भी चला जाता है, तो बीआरएस का सवाल नहीं है। कब होता था, बैंक में चेक डालना, चेक प्रोसेस क्लियर करने को टाइम लेता था, 2 दिन लगते थे, 3 दिन लगते थे। भाव जो गांव में चेक जाता था उसको 7-7 दिन भी लगता था, 15 दिन भी लगता था। अभी बैंक वाले जो है, अभी फॉर एग्जांपल अभी मेरे पास जो स्टाफ काम कर रहा है तो उनके जो गांव है बहुत छोटे-छोटे गांव है, तो वहाँ पे बैंक्स नहीं रहती है, वहाँ पे वो सिर्फ फिर पत संस्था चलती है या कोऑपरेटिव सोसाइटी चलती है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी में डायरेक्टली आईसीआईसीआई बैंक और इंडियन बैंक या नेशनलाइज बैंक जैसा ये नहीं होता है, उधर चेक क्लियर होने को टाइम लगता है, 15 दिन भी जाते थे।
अभी ये ड्यूरेशन कम हो गया, सेटलमेंट। सेटलमेंट अभी दो दिन में होने लगा। पहले मुझे याद है जब मैं छोटा था, पापा मेरे बोलते थे यार अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया, चेक डिपॉजिट करके छः दिन हो, तो पहले टाइम लगता था, अभी ये टाइम नहीं लगता, दो दिन। दक्ष कभी ये सुनेगा ही नहीं कि अरे मेरा चेक क्लियर नहीं हुआ। तो पता है कि पापा ने चेक, आजकल पापा तो पूरा अकाउंट में पैसा ले लेते हैं, दक्ष ये बोलेगा। पर एंट्री समझ में आना बीआरएस की, ये बहुत जरूरी है। बीआरएस की एंट्री समझ में आना मतलब कौन से बुक में पहले एंट्री हो रही है। आशा करता हूं आपको थोड़ा बहुत बैकग्राउंड में दे पाया। बीआरएस का बैकग्राउंड आपको मैंने अच्छे से बताया कि होता क्या है। सो, पासबुक दिखता कैसे है? पासबुक मतलब अपना अकाउंट बैंक के पास, बैंक के बुक में बैंक का ही अकाउंट थोड़ी होगा। आईसीआईसीआई बैंक में संकेत सर का अकाउंट और संकेत सर के बुक में आईसीआईसीआई का अकाउंट। तो वो लोग एक पीरियोडिकल स्टेटमेंट हमें भेजते हैं और उसका फॉर्मेट ऐसा होता है, आपने कभी देखा तो ये आपको मिल, डेट होता है, ट्रांजैक्शन होता है, इसमें थोड़ा बहुत जगह होता है, नैरेशन जैसा, चेक नंबर वगैरह। विड्रॉवल, विड्रॉवल मतलब आपका बैंक बैलेंस जब कम होगा, आपका बैंक बैलेंस कम होगा तो क्या होगा, बैंक के लिए आप डेटर हो जाओगे, और बैंक में जब आपका पैसा बढ़ेगा तो बैंक को वो पैसा आपको देना है, क्रेडिटर हो जाएगा। तो विड्रॉवल मतलब डेटर, सिंपल भाषा में। विड्रॉवल का मीनिंग क्या होगा, बैंक के लिए आप डेटर बन गए, पैसा दो, बैंक बोलेगा मुझे पैसा लाओ लाओ लाओ, आपने पैसा विड्रॉ किया तो वापस दो हमारा पैसा, डिपॉजिट किया हम आप लोग को पैसा वापस दे देंगे, हमारी लाइबिलिटी बनती है। तो डिपॉजिट मतलब लाइबिलिटी, तो क्रेडिट बैलेंस है, विड्रॉवल मतलब एसेट है बैंक के लिए, डेटर है, और फिर बैलेंस आएगा। तो सिंपली सपोज मैंने एक अकाउंट खोला, अकाउंट खोला तो बैंक क्या एंट्री करेगा, बैंक करेगा बाय कैश। कितना कैश मैंने डिपॉजिट किया, मैंने पच्चीस हजार रुपये से अकाउंट खोला। फिर, फिर मेरे दोस्त को बोला ए मेरा अकाउंट खुल चुका है, अभी मेरा पैसा उधर डालने का। तो मेरे दोस्त ने एक चेक डिपॉजिट कर दी, चेक डिपॉजिट कर दिया तो बैंक क्या एंट्री करेगी, बैंक डिपॉजिट ही लिखेगी ना, डिपॉजिट मतलब क्रेडिट, तो इधर बाय लिखना पड़ता है। तो बाय चेक क्लियरिंग नाम रहेगा, क्लियर हो गया, चेक क्लियरिंग में है बैंक, जो भी नंबर रहेगा, या आपने जो भी कभी भी आपने बैंक ट्रांजैक्शंस देखे होंगे तो वहाँ पे आपने गूगल पे पे जो भी लिखा हुआ है वो सब लिख के आ जाता है। तो आपका सपोज मेरे दोस्त ने पचास हज़ार का चेक दिया, बैंक में बैलेंस कितना दिखेगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। फिर उसमें से मैंने पाँच हज़ार का एक पेमेंट किया तो मेरा बैंक बैलेंस कितना दिखेगा, सत्तर हज़ार। बेटा ऐसे स्टेटमेंट बनता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। पैसा मैंने विड्रॉ किया तो मैं टू कैश लिखूंगा, पाँच हज़ार विड्रॉ किया।
तो समझने के लिए बहुत आसानी है। क्रेडिट बैलेंस मतलब डिपॉजिट होता है, डेबिट बैलेंस मतलब ओडी होता है, डेबिट बैलेंस मतलब ओडी होता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये ध्यान में रखना, डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस। अभी बीआरएस स्टेटमेंट क्या होता है, मीनिंग ये रिको स्टेटमेंट है। Balance as per cash book with balance as per passbook में डिफरेंस ढूंढना होता है। अभी डिफरेंस क्यों आता है कि हमारी एरर्स को भी समझ में आ जाती है, या डिले हुआ कुछ तो वो समझ में आता है। कुछ फ्रॉड नहीं करना चाहिए। एम्बेजलमेंट मतलब पैसा चोरी करना, फंड्स को चोरी करना, वो नहीं हो सकता है। हमें ट्रू और फेयर व्यू दिखता है bank balance and ensures accounting of all transactions is done. ये इसमें दिखता। कॉजेस ऑफ डिफरेंस क्या है, timing difference, a transaction is recorded at two different points in the passbook and cash book. Transaction, bank carries out transactions like SMS charges वगैरह, and errors भी होने के जो संभावना है वो हमें समझ में। अभी मैं कुछ ट्रांजैक्शंस आपको बता रहा हूँ, आप लोग मुझे बताओगे। Cheque issued but not presented for the payment. यहाँ पे जेठालाल जी हैं, इन्होंने बबीता को चेक दिया बेटा, चेक इशू किया। मुझे बताइए किसके अकाउंट में से पैसा पहले नीचे जाएगा?
जेठालाल।
जेठालाल का बैलेंस नीचे जाएगा,
Yes sir.
हाँ सर।
कैश बुक का बैंक कॉलम का बैलेंस। बबीता का, अभी बबीता ने चेक डिपॉजिट किया बैंक में, चेक डिपॉजिट किया, बबीता का ने अपने बुक में पहले एंट्री किया होगा, कैश बुक का बैलेंस ऊपर जाएगा, बराबर है।
हाँ। हाँ।
अभी चेक डिसऑनर हुई, इसकी इंफॉर्मेशन किसके पास होगी बेटा? पहले
बैंक।
बैंक के पास।
बैंक के पास होगी। वेरी गुड। तो चेक डिसऑनर हुआ तो पासबुक का बैलेंस नीचे जाएगा पहले। किधर पे नीचे जाएगा? मतलब हम लोग देख रहे हैं कि पहले एंट्री कौन करेगा। आ रहा है समझ में आपको? आया समझ में? अभी interest and expenses charge by bank, Jethalal ने लोन लिया है तो बैंक ने जेठालाल को इंटरेस्ट चार्ज किया, तो ये पहली इंफॉर्मेशन किसको रहेगी बेटा?
बैंक।
बैंक
बैंक।
बैंक को। सो पासबुक का बैलेंस नीचे जाने वाला। कौन सा बैलेंस नीचे जाएगा बेटा?
पासबुक।
पासबुक का balance. Interest and dividend collected by bank, पहले किसको इंफॉर्मेशन होगी ये?
जेठालाल।
जेठालाल को इंफॉर्मेशन होगी, interest and dividend collected by bank.
बैंक को।
बैंक को।
कौन बोला? जेठालाल कौन बोला बेटा?
मैं सर।
पुनीता थोड़ा दिमाग लगा बेटा, वहां पे दिया है कलेक्टेड बाय बैंक, तो पहले किसको इंफॉर्मेशन रहेगी ये?
बैंक बैंक को।
तो बैंक का। और बैंक का बैलेंस ऊपर जाएगा क्या नीचे जाएगा पुनीता?
नीचे जाएगा पहले, बाद में।
नीचे क्यों जाएगा? बैंक बैलेंस बढ़ेगा ना आपका, डिविडेंड कलेक्ट किया है हमने।
हाँ, जेठालाल का नीचे जाएगा, बैंक का ऊपर।
वो नहीं सोचना है, सिर्फ एंट्री दोनों का बैंक बैलेंस ऊपर ही जाने वाला है, सिर्फ पहले किसका बैंक बैलेंस ऊपर जाएगा वो देखना है। ये मत सोचो कि उसका बैलेंस नीचे जा रहा है, उधर बैलेंस ही नहीं जा रहा है बेटा। पुनीता तेरे दिमाग में मिसकॉन्सेप्ट है।
ओके सर।
जेठालाल के बुक्स में कुछ नहीं होने वाला है, सिर्फ पासबुक में होगा और वो भी ऊपर जाएगा, बस इतना बोलना है। जेठालाल का बैलेंस नीचे जाएगा ये नहीं होता है, जेठालाल में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा पुनीता। Interest and dividend collected by bank, entry किसके बुक में हुआ?
हम्म, okay. बैंक।
बैंक के बुक में। और बैंक का बैलेंस ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा कलेक्शन हुआ तो?
ऊपर जाएगा।
हाँ, जेठालाल में जीरो ऊपरीज हुआ, जेठालाल ने कुछ भी नहीं किया, समझा?
ओके। हाँ।
हाँ, अभी direct payment to third party, या अय्यर को डायरेक्ट पेमेंट किया, किसने किया? बैंक ने। जेठालाल को पता है क्या पुनीता?
नहीं।
नहीं। तो थर्ड पार्टी को डायरेक्टली पेमेंट किया तो कहां पे एंट्री हुई पहले?
बैंक।
बैंक में। और पेमेंट किया तो नीचे गया बैलेंस या ऊपर गया?
नीचे गया।
हाँ, बस यही तो है सिर्फ। तो पासबुक का बैलेंस नीचे जाएगा। समझ में आया क्या अभी?
हाँ सर।
मैं और विजुअलाइज नहीं करवा सकता हूं बेटा, ये मैं ना लिख रहा हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको विजुअलाइजेशन के द्वारा ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं।
Collection of bill cheque directly on behalf of account holder. हमने अय्यर से चेक कलेक्ट किया, किसने? बैंक ने। जेठालाल का चेक था, जेठालाल को जो चेक अय्यर देने वाला था वो बैंक में उसने डाल दिया। अभी ये किसको पहले पता होगा बेटा पुनीता, जेठालाल को या बैंक को?
बैंक को।
बैंक को। और बैंक का बैलेंस ऊपर आया कि नीचे आया?
ऊपर आएगा।
क्यों गलती कर रही है फिर? अरे यार
तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था मतलब।
ये गलत हो गया,
अब समझ में आ गया सर।
ये 21 नंबर की स्लाइड गलत हो गई है बीआरएस की, लिख के रखो बाद में आप भूल जाओगे। 21 नंबर बीआरएस, बीआरएस ये ऊपर त्याला पाठवलंय मी, फक्त ते आल्या आल्या चेंज करा ग्रुपवरती लगेच। Bank charges levied by bank, किसको पता होगा पुनीता ये बैंक चार्जेस?
सर लेविड, लेविड मतलब सर
पुनीता, लेविड मतलब बैंक ने अपने को चार्ज किया, आपके ऊपर वो लगा दिया वो चार्जेस।
इंटरेस्ट।
हाँ, किसको पता होगा ये?
हाँ तो बैंक को
बैंक को। तो बैंक को पता होगा तो फिर पासबुक का बैलेंस नीचे जाएगा क्या ऊपर जाएगा?
ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा।
हाँ, मतलब आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा बैंक ने आपसे चार्जेस कलेक्ट किए तो।
नहीं, बैंक का बैलेंस बढ़ेगा सर।
अरे
अच्छा कैश अपना बैलेंस।
अरे बेटा, बैंक के अकाउंट में आपका अकाउंट है, एसएस का, जेठालाल का अकाउंट है, बैंक के अकाउंट के बारे में बात नहीं कर रहे हम लोग। बैंक का खुद का नहीं, बैंक के बुक में आपका अकाउंट, जेठालाल का अकाउंट, एंड जेठालाल के अकाउंट में आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट है। तो जेठालाल के अकाउंट में बैंक में, बैंक में जेठालाल का अकाउंट का बैलेंस नीचे गया या ऊपर गया, ये सोचना है। बैंक का इनकम हुआ वो नहीं सोचना है अपने को।
ओके सर, नीचे गया सर।
आपको अभी तक बीआरएस ही नहीं समझ में आ रहा है पुनीता। पुनीता आप समझने की कोशिश करो कि बैंक के बुक में जेठालाल भाई बैठे हुए हैं अकाउंट लेके, जेठालाल का अकाउंट है और जेठालाल के बुक में आईसीआईसीआई का अकाउंट है, दोनों का बैलेंस नीचे ही जाने वाला है।
हाँ।
पर हम लोग बैंक की एंट्रीज नहीं कर रहे, बैंक की एंट्रीज नहीं है, हम लोग बैंक के इनकम के एंगल से नहीं सोच रहे, हम बैंक में जेठालाल का ही अकाउंट देख रहे हैं, जेठालाल के अकाउंट का बैलेंस भी नीचे ही आएगा ना।
हाँ।
पर सिर्फ ये टाइमिंग डिफरेंस है, टाइमिंग, टाइमिंग मतलब आज इसमें हो रहा है, उधर वो लोग बाद में करेगा।
Okay sir.
आपके दिमाग में कुछ तो अलग ही चल रहा है। आप क्या कर रहे हो कि आईसीआईसीआई बैंक का बैलेंस क्या होगा, अरे भाई आईसीआईसीआई को क्या इनकम हुआ एक्सपेंस हुआ, अपने को थोड़ी वो देखना है।
हाँ सर। ठीक है sir.
BRS is very simple, दोनों में बैंक बैलेंस नीचे जाएगा, एक में आज जाएगा, एक में कल जाएगा,
हम्म।
समझा? और पहले किसका जाएगा वो आपको ढूंढना है, पहले एंट्री किसमें हुआ,
ओके सर।
ठीक है। हम लोग बैंक का इनकम, बैंक का नहीं, बैंक अकाउंट में जेठालाल अकाउंट ही देख रहे हैं, ठीक है।
हाँ सर।
हाँ बोलिए,
तो जेठालाल का नीचे अकाउंट जाएगा, बैलेंस कम हो जाएगा, मतलब बैंक में जेठालाल के अकाउंट में नीचे हो जाएगा पासबुक में।
सिर्फ बैंक में एंट्री होगा उतना ही बोलो, पासबुक का बैलेंस नीचे जाएगा। कैश, ये जेठालाल के बुक में हुआ तो कैश बुक का बैलेंस बोलना है, और इधर हुआ तो पासबुक का बैलेंस बोलना है।
हाँ।
जेठालाल पहले एंट्री करेगा तो कैश बुक का बैलेंस, बैंक करेगा तो पासबुक का बैलेंस। समझ में आया क्या आपको?
हाँ सर।
चलो आठ ट्रांजैक्शन समझ में आ गए ना बेटा, तो जिंदगी में आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलो बता अभी एक बार, ये आठ ट्रांजैक्शंस की पुनीता दो लोगों से मैं revision लूंगा, पहली तू है, ठीक है। Cheque issued but not presented for payment, पहले बैंक में एंट्री हुई क्या हमारे बुक में एंट्री हुई?
हाँ। अपने बुक में एंट्री हुई तो कैश बुक।
हाँ, तो कैश बुक का बैलेंस नीचे गया, पासबुक में बैंक को पता ही नहीं है अभी तक। बबीता जब चेक डिपॉजिट करेगी तब समझ में आएगा।
हाँ।
हाँ अभी आगे बबीता ने ये चेक डिपॉजिट किया पर बैंक में अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, तो
कैश बुक का बैलेंस नीचे जाएगा।
चेक डिपॉजिट होने के बाद हमारा, मुझे किसी ने चेक दिया और चेक देने के बाद मुझे वो पैसे, मैंने सिर्फ डिपॉजिट किया, तो उसके बाद, अ, मेरा बैंक बैलेंस बढ़ने वाला है क्या कम होने वाला है? सोच के बता। मुझे आईसीआईसीआई ने, आईसीआई ने चेक दिया और मैंने वो डिपॉजिट करने के पहले, तो मुझे चेक जैसे ही मिला, मैं डिपॉजिट करने के पहले मेरे बुक में एंट्री करूंगा, कैश बुक में मैं पहली बार एंट्री किया ये बराबर है, पर ये चेक के वजह से मेरा बैंक बैलेंस बढ़ने वाला है क्या घटने वाला है?
बढ़ने वाला है।
तो आप घटने वाला है क्यों बोला आपने?
हाँ।
वापस से एक बार, मैंने किसी को चेक दिया, मैंने मेरे ऑफिस बॉय को चेक दिया, चेक इशूड बोलते उसको, समझ में आ रहा है आपको?
हम्म। हाँ।
कोई गड़बड़ नहीं है, रुक, हम लोग बार बार करेंगे, पर आठ ट्रांजैक्शन नहीं आते तो ये चैप्टर नहीं आएगा।
हाँ।
ये आठ ट्रांजैक्शन समझ में आए, पहले एंट्री किसमें होना चाहिए ये ध्यान में आना चाहिए आपको। यही नहीं समझा तो मैं आगे जा ही नहीं पाऊंगा। बीआरएस तो बात की बात है, पहले पहली बार एंट्री किसमें होगा ये ढूंढना है, आठ ट्रांजैक्शन का सिर्फ ढूंढना है।
हाँ।
बी कॉन्फिडेंट, सब आता है आपको, सोचना पड़ेगा। चेक इशू किया मतलब मैंने मेरे ऑफिस बॉय को चेक दिया, जा अभी पेमेंट तेरा ये देख, कैश के बदले में ये चेक दिया, तेरे अकाउंट में डाल और पैसे तेरे अकाउंट में आ जाएंगे। तो मेरे पहले अभी तक वो चेक बैंक में गया है क्या?
नहीं सर।
इसको बोलते चेक इशूड, बट उसने प्रेजेंट नहीं किया बैंक में।
हम्म।
लाइन भी देख, चेक इशूड बट मेरे बंदे ने प्रेजेंट नहीं किया बैंक में, मतलब एंट्री बैंक में हुआ क्या?
मतलब बैंक नहीं हुआ।
तो किधर हुआ एंट्री?
कैश बुक में हुआ।
हाँ, और चेक इशू करने के बाद मेरा बैंक बैलेंस नीचे जाने वाला है क्या ऊपर जाने वाला है?
नीचे जाएगा।
अभी यही चेक जिसको मिला मेरा ऑफिस बॉय, वो जाके क्या करेगा?
हाँ।
चेक उसके अकाउंट में डिपॉजिट करेगा,
बैंक। हाँ।
पर अभी तक वो क्लियर नहीं हुआ, उसने जाके सिर्फ बैंक में भर दिया। तो उसके बुक का बैलेंस, अभी उसके बुक में पहले एंट्री हुई क्या उसके बैंक के बुक में पहले एंट्री हुई?
उसके बुक में।
उसके बुक में एंट्री हुई, मतलब कौन सा उसका बुक बोले तो कैश बुक या passbook?
Cash cash book.
Cash book. और कैश बुक का बैलेंस बढ़ने वाला है क्या घटने वाला है? उसको पैसा आएगा क्या जाएगा?
जा, जाएगा। आएगा सर। सर मुझे कैश बुक और बैंक बुक में कंफ्यूज हो रहा है।
बैंक का बुक बोले तो पासबुक होता है
हाँ।
एंड कैश बुक बोले तो अपना बुक होता है।
हाँ।
सिर्फ टाइमिंग डिफरेंस है। आज मैं रिकॉर्ड करूंगा तो बैंक कल रिकॉर्ड करे, दोनों एक टाइम पे रिकॉर्ड करेंगे तो भी देख, मेरे बुक में, आईसीआईसीआई बुक में भी 10 लाख का मेरा बैलेंस है।
हाँ।
ये चेक जब मैं डिपॉजिट करूंगा तो 11 लाख ही आने वाला है। एंड बैंक बुक में भी मेरा बैलेंस 10 लाख है, तो बैंक में भी ये बैलेंस 1 लाख जमा ही होने वाला है। आया समझ में? मतलब 11 लाख रुपए ही होने वाला है, जमा ही होने वाला है, पर टाइमिंग डिफरेंस है।
इसी
और accounting डिफरेंस क्या है? मैं बैंक को डेबिट करूंगा, तेरा कंफ्यूजन क्या हो रहा है, मैं बैंक को डेबिट करूंगा और बैंक मेरे अकाउंट को क्रेडिट करेगी, पर दोनों के अकाउंट में 11 लाख 11 लाख ही दिखने वाला है। अभी समझ में आया क्या? अभी तेरा कंफ्यूजन क्या है? तू एंट्री करने जा रही है, एंट्री मत कर, एंट्री मत कर, कंफ्यूजन और बढ़ेगा। तुझे ये लगेगा कि मेरा डेबिट उसका क्रेडिट, मतलब मेरा बैंक, मेरा बैंक बैलेंस बढ़ेगा उसका बैंक बैलेंस घटेगा, वैसा नहीं होता है। 11 लाख 11 लाख ही होता है। सिर्फ एंट्री मेरे बुक में होगी या बैंक के बुक में होगी वो तुझे सोचना है। और बैंक में भी बैलेंस ऊपर जाएगा, 10 का 11 ही होने वाला है ना उधर भी,
हम्म, हाँ।
और इधर भी 10 का 11 ही होने वाला है, सिर्फ टाइमिंग डिफरेंस है। इसमें आज ही होगा, इसमें कल होगा, ये है।
समझा, अब समझा। हाँ।
अभी भी नहीं समझ में। और सिर्फ इतना सोचना है कि मैंने चेक डिपॉजिट किया, पहले सोचने का मैंने चेक डिपॉजिट किया मतलब क्या, मुझे किसी से चेक आया, मेरा चेक आया मतलब मेरा तो इनकम होने वाला है, मेरा इनकम होगा और मैं डिपॉजिट कर रहा हूं। अभी मैंने वो डिपॉजिट किया मतलब अभी मेरे बुक में एंट्री हुआ, पर बैंक बाद में एंट्री करेगी, बैंक जब क्लियर होगा तब एंट्री करेगी। नॉट क्लियर मतलब क्लियर मतलब बैंक में वो जमा होगा तब वो बैंक में पैसा आएगा, पर अभी नहीं, बाद में आएगा। तो अभी कौन से बुक में एंट्री हुई, दोनों बुक में बैलेंस बढ़ेगा, पर एक में आज बढ़ेगा, एक में बाद में बढ़ेगा। बाद वाला बीआरएस में जाएगा, आज बढ़ेगा वो मुझे अभी देखना है, इससे ज्यादा मैं नहीं एक्सप्लेन कर पाऊंगा।
समझ गई सर।
अभी एक गलती वापस स्टार्टिंग से करेंगे। Cheque issued but not presented for payment, मतलब क्या?
तो सर मतलब कैश बुक का बैलेंस कम होगा।
हाँ, मैंने चेक इशू किया, अभी तक बैंक में से कम नहीं हुआ है। मैंने इशू किया मतलब मेरे ऑफिस बॉय का पेमेंट रिलीज किया, समझ में आया, थ्रू चेक।
हाँ। हम्म, हाँ।
तो पहले मेरे बुक में एंट्री हुआ, बैंक में बाद में होगा, तो आज मेरे बुक में से नीचे गया। Cheque deposited but not deposit, but not clear, मेरे ऑफिस बॉय ने वो चेक डिपॉजिट किया या मुझे आईसीआई से चेक आया, वो मैंने डिपॉजिट किया पर अभी तक वो क्लियर नहीं हुआ है। बोलिए,
तो बैलेंस
बेटा मैंने चेक डिपॉजिट किया तो मेरे पास पैसा आने वाला है क्या जाने वाला है? मुझे पैसा, हाँ
जाएगा सर, तो बैलेंस कम होगा अपने अकाउंट में, बैंक में बाद में कम, मतलब अपने कम होगा सर अभी बैलेंस कैश बुक में।
अरे बेटा मुझे चेक आईसीआई से चेक आया है रे, मेरे को चेक आया आईसीआई से। जब चेक आता है तो मेरा बैंक बैलेंस
पर सर डिपॉजिट बोले तो अपन चेक।
चेक मतलब वो आईसीआई मुझे देख बेटा, ऐसा आईसीआई ना, ये एसएस को ऐसा आईसीआई ऐसा चेक देगी। आईसीआई मतलब institute of chartered accountants of India, इन्होंने मुझे एक लाख रुपए का तोहफा दिया। अब ये एक लाख का चेक दिया मुझे तो मेरा बैंक बैलेंस तुरंत बढ़ने वाला है क्या? जब तक मैं डिपॉजिट नहीं करूंगा तब तक मेरे अकाउंट में पैसा आएगा क्या?
तो सर पर इसमें ना चेक डिपॉजिट होगा ना सर, तो अपन
तो मुझे जब मैं चेक, सुन ना बेटा सुन, जब मैं ये चेक डिपॉजिट करूंगा तब मेरे को तो एंट्री करना चाहिए कि भाई मैंने चेक डिपॉजिट किया तो मैं एंट्री क्या करूंगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू मेरे प्रोफेशनल फीस, बराबर है।
हम्म।
तो बैंक में मैं जमा दिखाऊंगा, मेरे बैंक में मैं क्या बोलूंगा, भले वो बाद में क्लियर होने दे, पर मेरा बंदा जब वो चेक लेके जाएगा तो मेरा बैंक बैलेंस मैं बढ़ा के बताऊंगा या कम करके। डिपॉजिट मतलब ऐसा चेक से पैसा नहीं जाता है, सिर्फ एक चेक जाके वहां पे स्लिप लिख के देते हम लोग, पैसा अकाउंट में ही आने वाला है मेरे। जब इशू करता हूं चेक तब मेरा अकाउंट का बैलेंस नीचे जाता है। डिपॉजिट करना मतलब मुझे किसी से चेक मिला, आईसीआई से मैं दस बार बोल रहा हूं, आईसीआई मुझे चेक देगी, सिर्फ जाके बैंक में भरना पड़ेगा ना, अकाउंट में थोड़ी डायरेक्ट डाल रही है बैंक में मेरे आईसीआई। आईसीआई बोल रही है ये लो चेक और वो लेके जाओ तुम लोग और भर दो, फिर मैं बैलेंस नीचे डालूंगा।
हाँ तो चेक अभी चेक अभी अपने को मिला तो कैश बुक में अपना बैलेंस अभी इंक्रीज होगा, बाद में
हाँ, और वो जब डिपॉजिट, डिपॉजिट करने के अभी ये एक जब मिला तब भी, भी एंट्री कर सकती है, या नॉर्मली लोग कब जा करते हैं एंट्री, वो चेक का जब, अ, रिसीट का जो डिपॉजिट का ऐसा स्लिप होता है एक छोटा सा, वो ऐसा भरना रहता है।
डिपॉजिट करने।
कभी बैंक में जाके चेक डिपॉजिट करो या कैश डिपॉजिट करो, एक स्लिप भरनी पड़ेगी आपको,
हाँ। हाँ।
तब आपके अकाउंट में पैसा आएगा बाद में। अभी सिर्फ चेक क्लियर होने को टाइम लगता है, पर आईसीआई से मुझे चेक मिला, मैं बैंक में जाने के पहले फिर मेरे बुक में एंट्री करके रखूंगा, भले बैंक में वो बाद में क्लियर होने दे तीन चार दिन बाद। अभी भी क्लियर नहीं हो रहा है क्या तुझे पिक्चर?
ओ,
ये तीसरी बार हम लोग इधर ही अटके हुए। तेरे दिमाग में क्या चल रहा है? चेक डिपॉजिट, अरे डिपॉजिट किया मतलब मैंने मेरे अकाउंट में वो चेक आईसीआई से मिला हुआ चेक मेरे अकाउंट में डाला, तो आईसीआई मेरे अकाउंट में पैसा डालेगी वो क्लियर होने के बाद, पर मुझे तो अभी एंट्री करनी पड़ेगी ना उसकी।
हम्म।
अभी भी नहीं समझ में आ रहा है क्या?
नहीं, आ गया, आ गया, इंक्रीज होगा सर, मिल गया ना अब तो कैश बुक में इंक्रीज होगा, बाद में पासबुक में बैंक इंक्रीज करेगी बैलेंस।
जब वो क्लियर होगा तब।
हाँ, क्लियर होगा।
पहले एग्जाम्पल बोलने का फिर आगे बढ़ने का। चेक इशू मतलब मैंने किसको चेक दिया?
बैंक को दिया।
अरे मैं बैंक को जाके क्यों चेक दूं रे बेटा, मैं बैंक को जाके चेक देता हूं क्या? वो डिपो चेक मुझे किसी से आया तो मैं वो बैंक में मैं खुद जाऊंगा, मैं चेक किसको इशू करूंगा? हर बार मैं मेरे ऑफिस बॉय को मुझे चेक देना है। इशू मतलब मैं देख अभी एक बार शांति से बोलो, आएगा उसको। देख बेटा मेरा आईसीआईसीआई बैंक है, ठीक है, पुनीता शांति से ले,
सर आईसीआई को इशू किया कि?
आईसीआई ठीक है, ये बैंक बदल दे, आईसीआई अलग है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स अलग, मेरी बैंक आईसीआईसीआई ये मैं बोल रहा हूं, वो आईसीआईसीआई और आईसीआई तुझे कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन हो रहा है।
हाँ।
आईसीआईसीआई ये एक बैंक है और आईसीआई एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की ऑर्गेनाइजेशन है, ये पता है क्या तुझे दोनों का डिफरेंस?
हाँ सर।
हाँ तो तू मैं क्या लिख रहा हूं वो सोच।
नहीं।
चलो मैं बैंक बदल देता हूं, सेंट्रल बैंक है मेरी, वो आईसीआई और आईसीआईसीआई वापस तुझे कंफ्यूजन हो रहा है। सेंट्रल बैंक, सेंट्रल बैंक मेरी है, ठीक है।
हम्म।
अभी सेंट्रल बैंक क्या करते हैं, जैसे ही मैं अकाउंट नंबर खोलता हूँ ऐसा अकाउंट नंबर मिलता है मुझे, मैं पूरा विजुअलाइजेशन करवाता हूँ तुझे, ठीक है। ये सेंट्रल बैंक क्या करती है, मुझे एक चेकबुक देती है। अभी ये चेकबुक मतलब क्या होता है ये पता है क्या तुझे?
हम्म।
ऐसे घर में कभी चेकबुक देखा है क्या आपने?
हाँ।
हाँ, तो वो चेक्स, अभी वो कितने चेक्स होते हैं, अभी ये दस का भी हो सकता है, तीस का भी हो सकता है। अभी वो बैंक के साथ आपके व्यवहार कैसे उसके ऊपर बार बार लगता है, तो वो आपको ये दस का भी दे सकते हैं, तीस का भी दे सकते हैं, पचास का भी दे सकती है। समझ में आया?
हम्म।
फिर आपको लोग वो चेक्स लेके आते हो, अभी उसमें नंबर्स होते हैं एक दो तीन चार पांच, ऐसा चेक के नीचे नंबर होता है, ये पता है क्या तुझे? नहीं।
हाँ, ये नहीं पता।
हाँ, चेक के नीचे नंबर होते हैं। अभी ये सब किसके चेक्स है? ये सभी सेंट्रल बैंक के।
अपने।
समझ में आ रहा है?
अच्छा।
अभी से मैं क्या करता हूँ, अभी मैं मेरे लोगों को, अ, अभी फॉर एग्जांपल अभी मेरा सैलरी वाला कोई बंदा आया तो मैं उसको बोलूंगा ये ले, ये मेरे पास पांच बंदे हैं, तो हर महीने मुझे कितने चेक्स लगेंगे, मैं उनको अकाउंट में नहीं पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं, मैं उनको बोल रहा हूँ ये लो चेक।
हाँ।
तो मैंने चेक क्या किया, कौन से बैंक का चेक दिया?
सेंट्रल बैंक का।
सेंट्रल बैंक का चेक मैंने दिया, ये मेरी बैंक है। अब ये क्यों दिया मैंने, ये मेरे पेमेंट के लिए दिया क्या मुझे पैसा मिलने वाला इसलिए दिया?
पेमेंट।
सिंपल। अभी वो लोग क्या करेंगे, वो चेक लेके
हाँ। वो बैंक में डिपॉजिट करेगी।
किसके बैंक में जाएंगे, वो मेरे बैंक में जाएंगे या उनके बैंक में जाएंगे?
मेरे बैंक, मेरे बैंक में जाएगी।
अच्छा, मतलब वो चेक लेके मेरे बैंक में जाएँगे?
उनके बैंक में जाएँगे, अपने बैंक में से पैसे जाएँगे।
वो तो अभी वो तो इतना दूर का क्यों सोच रही है, आगे क्या होगा वो बता। मेरे ऑफिस में भी बैठा था, मैंने उनको चेक लिख के दिया, बराबर है, तो वो मेरे सेंट्रल बैंक का चेक था, बराबर है।
हम्म।
अभी वो आगे क्या करेंगे, वो आज शाम को, अ, जॉब करेंगे और सुबह क्या होगा, साढ़े नौ बजे वो कहाँ पे जाएँगे?
हम्म। उनके बैंक में जाएँगे, डिपॉजिट करेंगे।
हाँ, विजुअलाइज कर, विजुअलाइज कर, मतलब ये रियल लाइफ है पर तुझे नहीं ध्यान में आ रहा है, वो भी वो उनके बैंक में जाएँगे।
मतलब सर
अच्छा, मैंने क्या किया, मैंने चेक दिया या लिया उनसे?
दिया तो अपना बैलेंस कम होगा।
रुकना रुकना, रुको रुको, मैं सब विजुअलाइज करवाता हूँ।
हाँ।
चेक इशू किया, बराबर है,
हाँ। हाँ।
हाँ, शांति से एक थोड़ा सा पानी पी ले, सब आने वाला है तुझे, ओके।
हम्म।
पर तू क्या कर रही है, तेरी गड़बड़ बहुत हो रही है और पैनिकनेस में तू मुझे भी पैनिक कर रही है। अभी विजुअलाइज नहीं कर पा रही है। अभी मैंने चेक इशू किया, वो लोग उन्होंने चेक डिपॉजिट किया दूसरे दिन, बराबर है।
हम्म।
अभी मैंने चेक इशू, अभी वो बैंक में चेक जाएगा, किसके बैंक में अभी वो चेक, मेरे बैंक में क्या उनके बैंक में है?
हाँ। हम्म। उनके बैंक।
अभी फॉर एग्जांपल मेरे बंदे का बैंक एज्यूम कर कोटक बैंक, संगम, संगम ने वो चेक कोटक बैंक में डाला, ये समझ में आया तुझे?
हाँ।
अभी कोटक बैंक वालों के पास किसका चेक है?
हाँ। अपने बैंक का चेक।
सेंट्रल बैंक का चेक है। अपनी बैंक मुझे समझ में नहीं आती, तो कौन से बैंक है वो बता।
हाँ। अपना बोले तो सेंट्रल वाला।
हाँ, सेंट्रल बैंक है, हाँ, तो ये मुझे नाम बता।
हाँ।
अभी कोटक बैंक सेंट्रल बैंक को कांटेक्ट करेगा, सेंट्रल बैंक को बोलेगा कि भाई सेंट्रल बैंक संकेत सर के अकाउंट में पैसा है क्या,
करेगा। हाँ।
फिर वो मेरा पैसा निकाल के संगम के अकाउंट में पैसा ऊपर ले लेंगे, है कि नहीं?
कोटक बैंक।
एकदम सिंपल है कि नहीं बेटा? हाँ, अभी किसके लिए चेक इशू हुआ?
हाँ। अ, जेठालाल के।
अभी मैं, अभी इधर जेठालाल था ही नहीं, संकेत सर थे, संगम था।
हाँ।
अभी ये चित्र भी मिटा देता हूँ तुझे। अभी ये चारों दिख रहे हैं, जेठालाल भी दिख रहा है, बबीता भी दिख रही है, मैं भी दिख रहा हूँ और संगम भी दिख रहा है। तो अभी तुझे ये ट्रांजैक्शन में से किसने चेक दिया?
जेठालाल दिया ना सर।
अरे अभी जेठालाल बबीता है ही नहीं एग्जाम्पल में बेटा, मैं हूँ और संगम है और आई, अ, वो सेंट्रल बैंक है और कोटक में। अरे यार यहाँ पे जेठालाल कहाँ से आया इसमें मुझे पता नहीं यार। देख
सर सर मैं मैं बोलूं सर, पहले से आप बोले जो।
ये संकेत सर, ये संकेत सर का टेबल, ये संगम, संगम की बैंक, कोटक बैंक, सर की बैंक, सेंट्रल बैंक।
किधर भी जेठालाल नहीं है, किधर भी बबीता नहीं है। सबसे पहले किसने किसको चेक दिया?
सर आपने दिया।
अभी जेठालाल बीच में मत ला।
हाँ।
तो मैंने चेक दिया तो मैंने चेक इशू किया या डिपॉजिट किया?
इशू किया आपने।
और संगम ने चेक क्या किया दूसरे दिन?
उस अ, उसके बैंक में डिपॉजिट किया। कोटक बैंक।
डिपॉजिट। अभी संकेत सर का बैलेंस, संकेत सर का अकाउंट बैलेंस इशू करने के बाद संकेत सर तुरंत एंट्री करेंगे।
तो कैश बुक में बैलेंस नीचे।
हाँ, पर इधर अब भी नहीं होगा, इधर बाद में होगा सेंट्रल बैंक में।
हाँ। हाँ।
संगम के बुक में क्या होगा? संगम का बुक बोले तो संगम का कैश बुक,
सर वो हाँ।
तो उसमें पहले एंट्री होगा क्या कोटक में एंट्री पहले होगा?
कोटक उसके कैश बुक में पहले वो इंक्रीज करेगा, फिर बैंक कोटक बैंक में वो लोग इंक्रीज करेंगे।
हाँ, और फिर कोटक बैंक में वो चेक क्लियर होगा।
हाँ।
और संगम ने ये चेक इधर क्लियर किया, मतलब डिपॉजिट किया, तो मेरे बैंक के पास प्रेजेंट होगा ना इधर से।
हाँ। पासबुक में। हाँ हाँ। हाँ।
तो मेरे बुक में चेक इशूड और मेरे बैंक में नॉट प्रेजेंटेड, तब मेरे बुक में एंट्री होगा। चेक डिपॉजिटेड बट नॉट क्लियर्ड, ये संगम के बुक में चेक डिपॉजिट होगा।
हाँ, तो कैश बुक में बैलेंस।
अभी समझ में आया क्या?
हाँ। हाँ सर।
अभी सेम पिक्चर मैंने बनाया आईसीएआई, इनकी बैंक एज्यूम करते हैं कि इनकी इंडियन बैंक है और संकेत सर को उन्होंने चेक दिया, सिर्फ सेम पोजीशन।
हम्म। हम्म, हाँ।
तो आईसीआई के लिए क्या होगा, चेक इशूड या चेक डिपॉजिटेड?
चेक इशू।
तेरे में कॉन्फिडेंस ही नहीं दिख रहा। आईसीआई ने पेमेंट किया, पेमेंट किया तो इशू किया, एंड संकेत सर वो चेक लेंगे।
हाँ।
संकेत सर की बैंक थी सेंट्रल बैंक, वो चेक लेके क्या करेंगे संकेत सर सेंट्रल बैंक में?
डिपॉजिट करें। तो तो पासबुक का पहले बैलेंस इंक्रीज होगा, बाद में आप आपके कैश बुक में भी इंक्रीज कर दोगे।
पासबुक का बैलेंस क्यों इन सेंट्रल बैंक में एंट्री हुआ क्या पहले?
नहीं।
पहले वो चेक किसको मिला स्टार्टिंग?
नहीं, पा, नहीं पासबुक का बाद में होगा सर, पहले आपके कैश बुक में इंक्रीज होगा ना।
अभी तूने बोला पहले पासबुक,
अच्छा नहीं सर, पहले कैश बुक में होगा।
बाद में तू ही ये लेक्चर देखना और तू ही बोलेगी मैं कितना पागलपन। आज तू ही बताएगी खुद को कि मैं क्या कर रही थी लाइफ में। इतना सिंपल ट्रांजैक्शन है, पर मैंने अभी देख ये दो अलग अलग है। पहले केस में संकेत सर ने अपने ऑफिस बॉय को चेक इशू किया, दूसरे केस में संकेत सर ने आईसीआई से चेक लाया और डिपॉजिट किया। दो अलग अलग ट्रांजैक्शन है। तो इशू किया, इशू की तो बेटा तू पुनीता, तू योर स्कॉलर बेटा, ऐसी चीजें तू करती नहीं है, पता नहीं तू क्यों विजुअलाइज नहीं कर पा रही है।
फिर हाँ, अब समझ गई सर। पहले पहले नहीं सर, मैं सी एंट्री कर रही थी, आपने सही बोला इसलिए।
एंट्री क्यों कर रही है? मैं सिर्फ बता रहा हूं पहले कि एंट्री का सोचो ही मत, एंट्री का सोचो ही मत।
अब पहले आइडेंटिफाई करना है। हाँ सर।
पहले आपका बैलेंस बढ़ने वाला है क्या कम होने वाला है, ये बेसिक बताओ। ये पांचवी कक्षा का बच्चा भी बता देगा बेटा,
सर अब समझ गई।
पांचवी कक्षा का बेटा। मैं सिर्फ बोल रहा हूं कि तेरे बुक में एंट्री हुई तो कैश बुक में बोल, बैंक के बुक में पहले एंट्री हुई तो पासबुक में बोल, और सिर्फ इतना सोच कि मेरा अकाउंट का बैलेंस बढ़ने वाला है या कम होने वाला है। मैंने बहुत पेशेंस रखे हैं, बहुत ज्यादा, क्योंकि ऑलमोस्ट 20 मिनट से तू यही चीज बोल रही है। तू किसी को भी पूछेगी तो आपको यही बोलेंगे कि भाई इतना टाइम नहीं। देख बेटा, 4-5 लोगों ने तो छोड़ भी दिया, वो बोले क्या चल रहा है,
सॉरी सर। सॉरी सर।
ये सोचते रहेंगे कि क्या चल रहा है ये। आदित्री इतना डिफिकल्ट था क्या बेटा ये?
नहीं सर।
और मेरे पेशेंस में कैसे बेटा, तू ही बता मैं क्या करूं तो समझ में आएगा इनको।
सर अब आ गया।
चलो बोलो, अभी चेक इशूड हुआ तो पहले एंट्री किसके बुक में होगी?
कैश बुक में होगी और बैलेंस नीचे जाएगा।
एग्जाम्पल क्या बताया था सर ने?
तो वही जेठालाल बबीता को इश्यू करता है तो
नहीं ना बेटा, मेरे एग्जाम्पल बता बेटा, मेरे एग्जाम्पल बता, मैंने किसको चेक दिया था?
कोटक बैंक को संगम को दिया था।
संगम को। बेटा बैंक को नहीं दिया था।
कोटक बैंक।
अरे बेटा मैंने संगम को चेक दिया था, बैंक बाद में एंट्री होती है बेटा। संगम को मैं क्यों कोटक बैंक को एंट्री जाके बोलूं, मैं संगम को चेक दूँगा रे, वो संगम अपने बैंक में जाता है।
हाँ।
नेक्स्ट, चेक डिपॉजिटेड का क्या एग्जांपल दिया था मैंने? मुझे किस आईसीआई ने, आईसीआई ने चेक इशू किया क्या डिपॉजिट किया?
आईसीआई, आईसीआई आपको डिपॉजिट कर
आईसीआई ने।
इशू किया था।
और मैंने वो चेक लेके मेरे बैंक में जाके डिपॉजिट किया, तो मेरे बुक में मुझे पैसा आने वाला है क्या जाने वाला है?
हाँ। तो आपके कैश बुक में इंक्रीज होगा क्योंकि आपको आया।
हाँ बस फाइनली, चलो दो ट्रांजैक्शन के लिए जान निकाल दी। तीसरा, अभी ये चेक आईसीआई का डिसऑनर हुआ, अभी ये डिसऑनर हुआ ये किसको पता होगा?
सॉरी सर। बैंक को पहले पता होगा।
तो पासबुक में वो माइनस हो जाएगा।
हाँ।
इंटरेस्ट एंड एक्सपेंसेस बैंक ने चार्ज किए, किसको पता होगा?
तो बैंक को पता होगा।
बैंक बैलेंस।
इंक्रीज होगा।
इंटरेस्ट एंड डिविडेंड बैंक ने कलेक्ट किया,
हाँ।
तो किसको पता होगा पहले, मुझे या बैंक को?
बैंक को, बैंक को पता होगा।
और उन्होंने कलेक्ट किया तो मेरा बैंक बैलेंस
इंक्रीज होगा।
Direct payment to third party किया
हम्म। तो बैंक को पहले पता चलेगा।
बैंक ने, तो पहले किसको डिक्रीज,
डिक्रीज होगा।
एंड इधर बैंक ने डायरेक्टली पैसा कलेक्ट किया मेरे बिहाफ पे।
तो पहले बैंक को पता चलेगा, बैंक का इंक्रीज होगा बैलेंस।
बस बेटा अभी सब आने लगा, तो आधा घंटा वेस्ट कर, एंड बैंक ने
सर मेरे को ना बस वो कैश बुक बैंक बुक में थोड़ा कंफ्यूज हो रहा था सर, अब पता चल गया है। सॉरी इतना टाइम वेस्ट हो गया।
कोई बात नहीं, चलो। Bank charges levied by bank किसने किया?
हाँ सर।
बैंक के चार्जेस बैंक ने कट किए, किसने किया ये पहले?
बैंक ने किया।
और बैलेंस नीचे जाएगा क्या ऊपर जाएगा?
नीचे जाएगा।
अभी रिको की प्रोसेस, कोई बात नहीं।
सॉरी सर।
दो टाइप के प्रॉब्लम्स हैं, एक without cash book. Cash book कब, एडजस्टेड कैश बुक कब आता है? जब हम लोग एडजस्टेड कैश बुक तब बनाते हैं जब हम लोग इसको रिको करवाते हैं। तो मतलब रिको, अ, सॉरी, मतलब बैंक, हम लोग पहले रेक्टिफिकेशन करते हैं और उसके बाद बीआरएस करेंगे। तो दो चीजें हैं। If reconciliation in done during different months तो ऑप्शनल, और डिफरेंट accounting ईयर होगा तो फिर आपको एडजस्टेड कैश बुक बनाना ही।
अभी देखिए ये ऐसा फॉर्मेट होता है, आप कैश बुक से पासबुक पे जा सकते हैं या पासबुक से कैश बुक पे जा सकते हैं। अभी इसका प्रोसेस मैं बता देता हूँ, एकदम सिंपल प्रोसेस है। देख बेटा पुनीता, एकदम सिंपल है। तू सीबी टू पीबी भी जा सकती है और पीबी टू सीबी भी जा सकती है, दोनों ऑप्शंस हैं। मैं प्रोसेस आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अभी तू सीबी टू पीबी जा रही है तो किसको बॉक्स करेगी? तो पीबी को बॉक्स करना है जो लास्ट में है। बॉक्स का मीनिंग होता है, ध्यान देके सुनना, अभी बीआरएस प्रोसेस, पहले एंट्री किसमें होगी ये तो समझ में आया, अभी एंट्री के बाद बीआरएस। अभी सीबी टू पीबी ये क्वेश्चन में दिया रहेगा, नहीं दिया रहेगा तो इट्स योर चॉइस, आपको कहां से कहां जाना है। तो सीबी टू पीबी आपको जाना है तो आपने किसको बॉक्स बनाया? जो लास्ट में है। लास्ट में कौन है? पीबी। फिर इधर लिखने का सीबी पीबी, पीबी में चेंजेस नहीं करने, पीबी में चेंजेस नहीं करने, जो पीबी, क्योंकि पीबी को बॉक्स है तो जो बॉक्स का आंसर है वो अनबॉक्स में लाना है। मैं वापस से बोलता हूँ, बॉक्स का आंसर अनबॉक्स में लाना है। अभी चेक इशूड किया, तुझे पता है पहले एंट्री किसमें हुआ पुनीता? चेक इशूड का
कैश बुक।
कैश बुक में एंट्री हुआ। बैंक बैलेंस नीचे गया या ऊपर गया?
हाँ, क्या सब सुन।
अच्छा, रो ले पहले, होता है ये चीज। अभी रोके कुछ फायदा है क्या? पूरा समझ में आ चुका है तो नेक्स्ट ओवर पे जाना है। अभी ठीक है, थोड़ा हुआ, इट्स ओके कि भाई इतना कुछ भी नहीं हुआ है, अभी तेरे दिमाग में लाइफ टाइम फीड बैठ गया ये चीज। रोके फायदा होने वाला है तो बता मुझे। मैं सिर्फ कॉमन सेंस बढ़ाने के लिए तुझे डांट रहा था कि तू थोड़ा कॉमन सेंस लगा कि ये डिफिकल्ट भी नहीं था और यू आर इंटेलिजेंट स्टूडेंट।
अब आप डांटे इसलिए रोना नहीं आ रहा है, वो टाइम लग गया ना ज्यादा, आपका भी वेस्ट हो गया, बाकियों का भी वेस्ट हो गया इसलिए।
अभी जो हो गया उसके लिए अभी क्या कर सकते हैं? अभी किसी को बुरा लगा क्या? पूछ, उल्टा सबको ये प्रोसेस विजुअलाइज हो गई। आदित्य, आपको बुरा लगा क्या?
नहीं सर, बल्कि और क्लियर हो गया है।
तू क्यों टेंशन ले रही है? तेरे जैसे सौ बच्चे देख रहे हैं बेटा जिनका ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है। आप थोड़ी रियल लाइफ में जाके देखते हो, आपको मम्मी पापा ने किधर ऐसा भेजा ही नहीं रहता है और बैंक में ये ट्रांजैक्शन नहीं होता है, तो ये ठीक है, ये चीज़ें अभी हम लोगों को कैसा बचपन से मैं सेवन्थ एट स्टैंडर्ड से बैंक में जाता था पापा का काम करने के लिए, मैं थोड़ी दक्ष को भेजता हूँ किधर। अभी ये चीज़ से रोके कुछ फायदा होने वाला है क्या बेटा? और नर्वसनेस बढ़ेगा। आज का सेशन अभी तुझे अच्छे से समझा है, ठीक है, थोड़ा टाइम लग गया, इट्स ओके, बाकी लोगों को कुछ नहीं लगा है। और तेरे जैसे ही एक पांच स्टूडेंट्स तो रहेंगे, उनके भी प्रॉब्लम थे जेन्युइनली, उनको भी डिफिकल्ट हो रहा था, उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। कितने लोगों के ऐसा हुआ कि इसके वजह से बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए? हैंड रेस कीजिए।
देखिए तेरे वजह से और किसी ने ये भी नहीं बोला, ऑलमोस्ट सेवेंटी सबने हैंड रेज किया बेटा कि तेरे वजह से हमारे लेक्चर ये और ज्यादा क्लियर हो गए। तनुजा भी बोल रही है, देख तू, तनुजा को भी फायदा हो गया क्या तनुजा? देख सबने, और तुझे क्यों ऐसा बुरा लग रहा है अभी? उल्टा ये समझ ले कि ये लेक्चर के वजह से अभी कोई जिंदगी में भूलेगा नहीं बीआरएस होता क्या, एंट्री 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 सब समझ में आ गया। Puneet, why are you taking it negatively? कुछ चीजें ठीक है, बाकी बच्चों को कुछ फर्क नहीं पड़ता, इट्स ओके। सर के साथ एक घंटा तो मिल गया ना उनको। अभी मेरी मम्मी जो है बेटा, वो ये सोचती है कि वो उनके जो गुरु है, मतलब हमारे ही गुरु, हमारे में जो दीक्षा ली जाती है, वो सफेद पोशाक जो पहचान, आपने कभी देखा होगा रोड से जाते हुए, तो ये लोग जो दीक्षा लेने के बाद जो लोग रहते पुनीता, कभी आपने जैन लोगों को देखा होगा। मेरी मम्मी तो खुश होती है कि मुझे मेरे गुरु के साथ रहने को मिला करके एक आध दिन। ठीक है, अभी क्या इतना, अभी रोके कुछ फायदा है क्या?
नहीं।
और किसी का टाइम वेस्ट नहीं हुआ, देख सबने हैंड रेज किए। और दो तीन लोगों ने जिन्होंने ग्रुप छोड़ दिया रहेगा अभी, मतलब ये मीटिंग को, तो बेटा उनके पेशेंस नहीं थे और उन्होंने ये चीजें होती है कि ये देख ये बारह लोगों के तो पेशेंस थे, और ये लोग बेटा आगे जाके सीए में जो पेशेंस मैंने भी रखे ना पेशेंस, मैं एक मिनट में बोल सकता था। अभी मेरे जगह पे कोई टीचर होता था तो उन्होंने डायरेक्टली बोल दिया रहता यार तू घर पे पढ़ ले करके, पर मैंने भी रखे पेशेंस क्योंकि तेरे वजह से आज बाकी लोगों का फायदा होने वाला है। मैं पॉजिटिवली ले रहा हूँ ये चीज कि पुनीता को डिफिकल्टी है तो बहुत से स्टूडेंट्स को ये डिफिकल्टी होगा। एंड क्यों होगा? क्योंकि आप रियल लाइफ को गए नहीं हो ना। जब आप रियल लाइफ में जाओगे तो you will understand it in better way. आया समझ में?
हाँ सर।
चलो टेक इट पॉजिटिवली। चल बता अभी फटाफट, चेक इशू किया तो किसमें एंट्री हुआ बेटा?
कैश बुक
कैश बुक का। और कैश बुक का बैलेंस डिक्रीज हुआ क्या इंक्रीज हुआ?
डिक्रीज हुआ।
डिक्रीज हुआ। डिक्रीज हुआ तो मैं माइनस सौ लिख दूं बेटा इधर,
हाँ।
ऐसे ही इमेजिन है। पासबुक में एंट्री हुआ है क्या इसका?
नहीं हुआ।
पासबुक में जीरो लिखू।
हाँ।
बॉक्स किसको करना है बेटा?
लास्ट वाला।
पासबुक को। ऊपर देख, ऊपर लास्ट वाला ऐसा मत बोल, ऊपर देख। हाँ, पासबुक को मैंने जीरो किया। अभी बेटा जीरो आंसर सामने आने के लिए, जीरो का आंसर ये जो बॉक्स में दिख रहा है ये कैश बुक में आने के लिए तो क्या करेगी, ऐड करेगी क्या लेस करेगी?
लेस को add
अभी देख minus minus hundred minus hundred किया तो आंसर क्या होगा, तू ही सोच, माइनस टू हंड्रेड होगा क्या जीरो होगा?
Minus minus hundred minus hundred किया तो आंसर जीरो होने वाला है क्या माइनस टू हंड्रेड होने वाला है?
Minus माइनस टू हंड्रेड।
पर हमें कितना चाहिए? जीरो चाहिए ना, तो हमें ये प्लस करना पड़ेगा कि नहीं बेटा, रिवर्स लेना पड़ेगा कि नहीं?
हाँ। हाँ।
समझ में आया?
हाँ सर।
हाँ, तो ये हुआ, ऐसा आपको करना है। अभी बैंक चार्जेस, बैंक चार्जेस पहले किसमें रिकॉर्ड हुए?
बैंक पासबुक में।
पासबुक में। कैश बुक में जीरो
हाँ सर।
बराबर, और पासबुक का बैलेंस नीचे जाएगा क्या ऊपर जाएगा बैंक चार्जेस के वजह से?
नीचे जाएगा।
माइनस सौ लिख दूं, इसको बॉक्स करूं
हाँ। कैश बुक को।
ना बेटा, सीबी टू पीबी यही चल रहा है ना अभी तो।
हाँ।
हाँ, तो बॉक्स किसको करूं?
तो पास
मैंने थोड़ी बोला पासबुक को। अभी माइनस हंड्रेड ये आपको सामने चाहिए, जीरो के नीचे, बॉक्स वाला आंसर अनबॉक्स में चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा तुझे?
हम्म। माइनस हंड्रेड।
हो गया, ये बी आर एस है। और एक पीबी टू सीबी जा रही है, कहां से कहां जा रही है? PB to CB cash book.
पासबुक को। हाँ।
हाँ, अभी पीबी टू सीबी किसको बॉक्स करेगी?
सीबी।
सीबी को। एक एग्जांपल देता हूं, बैंक ने डायरेक्टली कलेक्शन किया कस्टमर से,
हाँ।
तो सीबी में एंट्री हुआ क्या नहीं हुआ?
नहीं हुआ।
जीरो। पासबुक में एंट्री हुआ क्या नहीं हुआ?
हुआ।
हंड्रेड रुपीज एज्यूम करते हैं। अच्छा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा क्या घटेगा?
हाँ। बढ़ेगा।
बढ़ेगा। सो हंड्रेड इधर लिखा। किसको बॉक्स किया ऊपर? बॉक्स किसको किया है ऊपर? बॉक्स किसको किया है? पुनीता बोलना बेटा जल्दी, म्यूट हो गई तू। नेटवर्क इशू। पुनीता, आदित्री बता बेटा किसको बॉक्स किया है? साइड से नेटवर्क इशू।